हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत बढ़िया टिप्स और ट्रिक्स लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, मैंने यहाँ पे लाइजोल की खाली बोतल ले ली है। सबसे पहले हमने क्या करना है कि बोतल के स्टिकर को निकाल लेना है। अगर आपके पास लाइजोल की खाली बोतल नहीं है तो आप यहाँ पे कोई भी बोतल का यूज़ कर सकते हो। तो देखिए, मैंने स्टिकर को निकाल लिया है। अब हमने क्या करना है कि यहाँ से इसको कट कर लेना है। आप इसे काटने के लिए चाकू या कैंची का इस्तेमाल कर सकते हो और ये बड़ी ही आसानी से कट जाएगा। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे हार्पिक की बोतल का यूज़ भी कर सकते हो। तो देखिए, मैंने इसे कट करके अलग कर लिया है। अब क्या करना है कि हमने कैंची लेनी है और कैंची से इसको अच्छे से बराबर तरीके से काट लेना है ताकि ये हमारे हाथों में चुभे ना और इसकी शेप जो है वो भी अच्छे से आ जाए। फ्रेंड्स, अक्सर हम क्या करते हैं कि जब कोई भी बोतल खाली होती है तो हम उसे बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन हम नहीं जानते कि हम इनसे बहुत काम की चीज़ें बना सकते हैं। तो देखिए, मैंने बोतल को अच्छे तरीके से बराबर करके कट कर लिया है। अब आपने क्या करना है कि ऊपर वाली साइड में इस तरीके का शेप बना लेना है और फिर इसको काट लेना है। फ्रेंड्स, बोतल को काटना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, ये बड़ी ही आसानी से कट जाती है। तो देखिए, मैंने इसे कट कर लिया है। अब क्या करना है कि ऊपर वाली साइड में हमने इस तरीके से यहाँ से गोल कट कर लेना है और फिर हाथ से अच्छे से चेक कर लेना है कि हमारे हाथों में ये चुभ तो नहीं रहा है। अगर चुभ रहा है तो आपने क्या करना है कि इसको अच्छे से कैंची से कट कर लेना है ताकि हमारे हाथों में चुभे ना। और फिर हमने क्या करना है कि कोई चीज़ गर्म कर लेनी है और फिर इस तरीके का छेद हमने यहाँ पे डाल लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ऑर्गेनाइजर बनकर तैयार है। चलिए देख लेते हैं इसे यूज़ कैसे करना है। मैंने इसे टूथब्रश डालने के लिए यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इसे पेन स्टैंड की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। इस तरीके से आप भी इसे यूज़ कर सकते हो। ये देखिए, इसका ऊपर वाला हिस्सा जो है, इसका यूज़ हमने कैसे करना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले क्या करना है कि इसको हमने बराबर से कट कर लेना है ताकि हमारे हाथों में ये चुभे ना। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बोतल को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया है। मैं एक बोतल के आपको दो यूज़ बता रही हूँ। आपको कौन सा पसंद आएगा मुझे कमेंट करके बताना। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बर्तन मांजने वाला स्क्रबर ले लिया है। अब क्या करना है कि सुई धागा ले लेना है और किसी भी साइड से हमने इसको एक गांठ लगा लेनी है। देखिए, हमने इस तरीके से गांठ लगा लेनी है अच्छे से। फ्रेंड्स, ये स्क्रबर स्टील का होता है और क्या होता है, जब हम बर्तन साफ़ करते हैं तो हमारे हाथों में कई बार ये चुभता है और दर्द भी हो जाता है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। अगर आप इस तरीके से करोगे तो आपके हाथों में दर्द भी नहीं होगा और आपके हाथ फटेंगे भी नहीं। अच्छे से गांठ मारने के बाद हमने क्या करना है कि सुई को इस तरीके से ऊपर की तरफ ले जाना है और फिर अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। देखिए इस तरीके से। अब हमने क्या करना है कि बोतल का ढक्कन ले लेना है और उसमें एक छेद कर लेना है। देखिए, मेरी लाइजोल बोतल का ढक्कन गुम हो गया था तो मैंने यहाँ पे और ही बोतल का ढक्कन ले लिया है और ये अच्छे से एडजस्ट भी है। तो देखिए, फिर इस तरीके से हमने स्क्रबर को बोतल के अंदर डाल लेना है और फिर ढक्कन को बंद कर लेना है और फिर स्क्रबर को हमने अच्छे से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। देखिए इस तरीके से।
फ्रेंड्स, हम क्या करते हैं, जब बर्तन साफ़ करते हैं तो अपने स्क्रबर को साबुन के अंदर ही रखे रखते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारा साबुन भी जल्दी गल जाता है और फिर स्क्रबर में बदबू भी पड़ जाती है। लेकिन अगर इस तरीके से हम इसको तैयार करके रखेंगे तो होगा क्या कि ना तो हमारा साबुन जल्दी गलेगा और ना ही इसमें बदबू पड़ेगी, क्योंकि हम इसे कहीं खड़ा करके भी रख सकते हैं या टांग कर भी रख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस तरीके से मैं इसको अच्छे से बांध रही हूँ उसी तरीके से आपने भी इसको अच्छे से बांध लेना है ताकि ये जल्दी निकले ना। देखिए फ्रेंड्स, वैसे भी आपने इस बोतल को फेंक ही देना था, लेकिन मैंने आपको दो बहुत ही कूल और यूज़फुल ideas बताए हैं। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको सबसे अच्छा आइडिया कौन सा लगा। फ्रेंड्स, ये बर्तन मांजने के लिए बहुत ही बढ़िया टूल बनकर तैयार है। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये आइडिया कैसा लगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं अगला टिप्स क्या है। फ्रेंड्स, मैंने मेथी को अच्छे से धोकर ले लिया है। हमारे घर में कई तरह की सब्जियां होती हैं जिन्हें काटना हमें बहुत ही मुश्किल लगता है, लेकिन आज मैं आपके लिए इतना बढ़िया तरीका लेके आई हूँ कि आप सब्जियाँ खुश होकर काटा करोगे। आपने क्या करना है कि यहाँ पे कोई भी बोतल ले लेनी है, छोटी या बड़ी, और फिर हमने इस तरीके से नीचे से उसको कट कर लेना है। ये जो बोतल का हम नीचे वाला हिस्सा कट कर रहे हैं इसको आपने फेंकना नहीं है। इसको यूज़ कैसे करना है मैं आपको वीडियो में लास्ट में बताऊंगी, तो आपने वीडियो को पूरा देखना है। फिर हमने क्या करना है कि बोतल को इस तरीके से बीच से काट लेना है ऊपर की तरफ। देखिए जिस तरीके से मैंने बोतल को कट किया है आपने भी कट करना है। और फिर क्या करना है कि कैंची की सहायता से इस तरीके से आपने ऊपर वाला हिस्सा भी कट कर लेना है, यानी कि हमने कैप वाला हिस्सा भी बोतल से अलग कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको कट कर लिया है। अब चलिए मैं बताती हूँ कि इसको हमने यूज़ कैसे करना है। आप बोतल से इस तरीके से हर तरह की सब्जी को बड़ी ही आसानी से कट कर सकते हो और इसमें थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसे यूज़ कैसे करना है। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको मेथी काट के बता रही हूँ। हमने क्या करना है कि बोतल के अंदर मेथी को डाल लेना है, जितना डले हमने उतना डाल लेना है और फिर इस तरीके से बोतल को ऊपर से बंद कर लेना है। तो देखिए जिस तरीके से मैंने बोतल को बंद किया है उसी तरीके से आपने भी बंद कर लेना है और मेथी के फिर हार्ड वाले हिस्से को काट कर अलग कर लेना है। फ्रेंड्स, साग सब्जी काटने में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। पहले तो इन्हें अच्छे से धोना पड़ता है और फिर थोड़ा-थोड़ा करके इनको काटना पड़ता है। लेकिन ये इतना बढ़िया तरीका है कि आप एक साथ ढेर सारी काट के रख सकते हो। सबसे पहले आपने क्या करना है, साग या सब्जी को अच्छे से दो या तीन बार पानी से धो लेना है और फिर आप एक साथ बोतल में ढेर सारी डाल सकते हो और फिर बड़ी ही आराम से आप इसे काट के रख सकते हो। देखिए कितने आराम से कट रही है और इसे काटना बहुत ही आसान है। इस तरीके से आप ढेर सारी एक साथ काट कर रख सकते हो। आप किसी भी तरह की सब्जी को बड़ी ही आसानी से काट सकते हो।
फ्रेंड्स, हम छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स की सहायता से अपने कामों को बड़ी ही आसानी से और चुटकियों में कर सकते हैं। आप मेरे बताए हुए इस ट्रिक को ज़रूर एक बार ट्राई करके देखना। आप देखोगे कि आपकी सब्जियाँ झट से कटकर तैयार हो जाएगी और आपको थोड़ी भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस किस कोने में देखी जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे इस बताए हुए तरीके से आप ढेर सारी सब्जियों को झटपट काट कर तैयार कर सकते हो। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर आपको मेथी ही काट कर बताई है, लेकिन आप हर तरह की सब्जियों को बड़ी ही आसानी से काट सकते हो। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये आइडिया बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। तो चलिए देख लेते हैं अगला टिप्स क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, बोतल का जो नीचे वाला हिस्सा हमने काट कर अलग किया था उसको किस तरीके से यूज़ करना है, चलिए मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले क्या करना है कि इसको अच्छे तरीके से काट लेना है ताकि हमारे हाथों में ये चुभे ना। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे काट कर अच्छे से तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आपने भी इसको अच्छे से काट कर तैयार कर लेना है। और फिर चलिए मैं अब आपको बताती हूँ कि हमने इसे यूज़ कहाँ करना है। फ्रेंड्स, हम सब अपने पूजा घर में धूप करते ही हैं, लेकिन जब हमारा धूप जलकर पूरा ख़त्म हो जाता है और फिर धूप की ये जो भभूत सी रह जाती है, हम क्या करते हैं कि इसको ऐसे ही कहीं भी फेंक देते हैं या ऐसे ही रख देते हैं। लेकिन अगर ये किसी के पैरों के नीचे आ जाए तो ये अच्छी बात नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी भभूत पूरी तरह से ठंडी है। अब हमने क्या करना है कि जो हमने बोतल का पीस काटा है ना, हमने इस भभूत को उस बोतल में इकट्ठा करके रख लेना है। जब हम पूजा घर में अगरबत्ती करते हैं तो अगरबत्ती की जो स्टिक सी थोड़ी सी बच जाती है ना, हमने उसको इसी में डाल लेना है। और फिर क्या करना है, जब ज़्यादा इकट्ठी हो जाएगी तो हमने इसको प्लास्टिक के पन्ने में डाल लेना है। और जब हम बाहर जाते हैं तो हमने क्या करना है कि फिर इसको पानी में बहा देना है। ये छोटी छोटी प्लेट धूप रखने के लिए डब्बे में पैक होके ही आती है, लेकिन अब ये ख़राब हो चुकी हैं तो मैं इनको भी इसी में डाल के रख लूँगी। इससे क्या होगा कि हमारी ये चीज़ें जो है वो किसी के पैर के नीचे नहीं आएंगी। हमने इनको फिर पानी में बहा देना है। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.